की ओर से।
अब आगे बढ़ते हुए अगली बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं और जो अगली बड़ी खबर है वो आग के तांडव से जुड़ी हुई है। दरअसल दादर नगर हवेली से खबर मिल रही है, वहां पर कंपनी एक है जो आग की भीषण लपटों से घिर गई है। जो हमारे पीछे तस्वीरें आप देख भी रहे हैं, जब इस तरह की भीषण आग लगी तो तुरंत फायर ब्रिगेड की टीम भी पहुंची, आग को बुझाने की कोशिशें चल रही हैं।
दादर नगर हवेली से ये बड़ी खबर नरौली इलाके में पड़ती है। ये कंपनी जिसमें लग गई भीषण आग, पॉलीमर्स नाम की कंपनी में जबरदस्त आग लग गई। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। बड़ी चुनौती यहां पर रही दमकल कर्मियों के सामने। आग पर काबू पाने में कड़ी मशक्कत कई घंटों की करनी पड़ी दमकल कर्मियों को। आप देखेंगे तस्वीरों में काला धुएं का पूरा गुबार तेजी के साथ आसमान की ओर बढ़ता हुआ, उठता हुआ। आग इतनी जबरदस्त कि दूर से भी ये आग का काला धुआं, ये पूरा गुबार देखा जा रहा था। सूचना मिलते ही दमकल कर्मी मौके पर पहुंचे। फायर टेंडर्स की ओर से कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। हालांकि आग लगी कैसे, किन वजहों से लगी, ये पता नहीं चल पाया, लेकिन प्राथमिकता पहले ये रही दमकल कर्मियों की कि इस आग पर काबू पाया जा सके। और अच्छी बात ये कि इस आग की चपेट में कोई नहीं आया, लेकिन नुकसान बड़ा इस फैक्ट्री में आग लग जाने की वजह से।
कंपनी में जब आग लगी है तो आसपास के इलाकों में भी हड़कंप देखा जा रहा है। अक्सर जब कंपनियों में आग लगती है तो आसपास आग फैलने का खतरा होता है। ऐसे में जो बाकी बिल्डिंग थी वहां हड़कंप की स्थिति देखी गई और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां जो अभी फिलहाल तस्वीरों में आग बुझाती हुई आपको नजर आ रही हैं, लेकिन आग बुझाते बुझाते घंटों की मशक्कत हो सकती है, क्योंकि अभी आग लगने की ना तो वजह मालूम है और ना ही आग बुझाने की अभी कोई खबर सामने आई है। कंपनी का अधिकतर हिस्सा जो है वो इस आग में पूरी तरह से जल चुका है। कंपनी के अंदर अंदर ये आग सुलगती रही और जब पानी इस पर डाला गया तो आप देख सकते हैं ये जो गहरा काला धुआं है वो बता रहा है कि अंदर जो आग है वो कितनी भीषण तरीके से फैली होगी और कंपनी के जो अधिकतर हिस्से हैं वो पूरी तरह से आग की चपेट में आकर बर्बाद हो चुके हैं, नष्ट हो चुके हैं। राहत की बात इस आग की लगने की घटना में सिर्फ इतनी है कि कोई जनहानि की खबर अब तक नहीं है। अभी प्राथमिकता ये रहेगी कि आग बुझाई जाए। फायर फाइटर्स लगातार स्ट्रगल कर रहे हैं आग को बुझाने के लिए। गर्मी के मौसम में आग की घटनाएं बहुत ज्यादा सामने आ रही हैं और यहाँ दादर नगर की कंपनी है ये नरौली में, जहां पर कंपनी में आग लगी और अभी बुझाने की कोशिश जारी है।
आग लगने की वजह से लाखों करोड़ों के नुकसान का अनुमान जताया जा रहा है। हालांकि ये जांच का विषय कि आग लगी कैसे, आकलन बाद में किया जाएगा नुकसान का, लेकिन पहले प्राथमिक।